नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। हमेशा की तरह धमाकेदार टिप्स एंड ट्रिक्स में लेके आई हूँ। जरूर एंड तक वीडियो देखिए, पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। तो यहाँ पे हमारी पहली टिप है सब्जी के लिए। जब भी हम बाहर से पार्सल सब्जी लाते या फिर घर पे भी कभी कभार बनाते तो इस तरीके से ऑयल ज्यादा हो जाता है और आजकल तो हेल्दी खाना पसंद होता है सबको, और इतना ऑयल खाएंगे तो जरूर बीमारियां भी आएगी और बहुत ज़्यादा अजीब ही इसका टेस्ट हो जाता है। तो इसके लिए हम ऑयल हटाने के लिए चम्मच से निकालने की कोशिश करते हैं, पर उससे सब्जी का टेस्ट भी चला जाता है क्योंकि उसमें सारी जो चीज़ें वो भी निकल जाती है। पर इसके लिए आपको अलग से कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, सब्जी का सारा ऑयल भी निकल जाएगा और आपको ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। तो यहाँ पे आपको एक कटोरी लेनी, कटोरी में चम्मच डाल के पानी डाल के फ्रीजर में रखना है, इससे कि आपका ये इस तरीके से बन जाएगा। और अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आपके फ्रिज में जो आइस क्यूब रखी हुई ना वो आप ले सकते हो और एक चम्मच में बड़े चम्मच से आइस क्यूब डालिए और ये प्रोसेस कीजिए। और ये करते हो तो और भी अच्छा है क्योंकि इसमें जो चम्मच है ना इसे पकड़ने में आसानी जाती है। तो ये देखिए इस तरीके से हमें बर्फ़ लेनी है और जो ऑयल है ना जिसमें से आपको सब्जी में से निकालना है वहाँ पे इस तरीके से बर्फ़ को रख दीजिए। आप देखोगे एक बार इस तरीके से डिप करोगे ना पूरा जो ऊपर का ऑयल है वो निकल के इस तरीके से बर्फ़ के ऊपर चिपक जाएगा और चम्मच से आप इसे आराम से हटा सकते हो। बहुत ही आसानी से सारा का सारा ऑयल चला जाता है और हमारे सब्जी का टेस्ट भी बना रहता है, बिल्कुल भी खराब नहीं होता। जितना चाहे उतना आप ऑयल इसमें से निकाल सकते हो। बहुत ही कमाल की ट्रिक है, इससे पहले आपने कभी भी देखी नहीं होगी। मैं खुद ये यूज़ करती हूँ हमेशा, मुझे बहुत अच्छा लगता है, तो मैंने आपके साथ भी इसे शेयर किया है। तो देखिए किस तरीके से हम सब्जी के ऊपर से ऑयल निकाल सकते हैं। ज़्यादातर देखिए घर की जो सब्जी होती है ना उसमें हम इतना ऑयल नहीं डालते, पर बाहर से जब मंगवाते तो इस तरीके से ऑयल आता है। और देखिए कितना सारा एक्स्ट्रा जो ऑयल है ना वो हमने निकाल लिया है। और इतना ऑयल अगर हम खाएंगे तो ज़रूर हमें बीमारियाँ भी होगी और बहुत ज़्यादा मोटापा भी होगा। तो इस तरीके से आप ज़रूर हेल्दी खाना खा सकते हो। पर देखिए सब्जी भी ख़राब नहीं हुई और बहुत सारा ऑयल भी निकल गया कम टाइम में। पसंद आया हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और यहाँ पे हमारी जो नेक्स्ट टिप है वो है बलून के लिए। तो देखिए क्या होता है, बलून जो हर घर में इधर उधर ऐसे पड़े रहते हैं, पार्टी में आते हैं, थोड़े बहुत जो ख़राब बलून होते हैं ना उसका भी यूज़ हम कर सकते हैं। बस बलून को इस तरीके से आप दो उंगलियां डाल के थोड़ा बड़ा कर लीजिए और इसके अंदर हमें डालना है शार्पनर। तो देखिए बहुत ही आराम से ये चला जाता है। कई बार आपने देखा होगा जब भी हम घर साफ करते हैं तुरंत बच्चे पेंसिल को थोड़ा नोकदार बनाने के लिए इस तरीके से शार्प करने लगते हैं। तो इसमें जो बारीक बारीक कचरा होता है ना वो घर में फैलने लगता है, तो फिर से घर में कचरा होता है, हमें सफाई करनी पड़ती है। तो ये दिक्कत भी आपकी दूर होने वाली बलून की मदद से, क्योंकि इसमें जो भी कचरा है ना बलून के अंदर चला जाएगा और बहुत दिनों तक आपको इसे निकालने की, बाहर फेंकने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि बड़ा बलून होता है तो आराम से बहुत सारा कचरा आ जाएगा। और ये देखिए कितना अच्छे से मैंने इसको शार्प भी कर लिया और कचरा भी नीचे नहीं गिरा है। बच्चों को दीजिए, बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा क्योंकि बलून भी पसंद होते हैं और उनका काम भी आसान हो जाएगा। और चलिए देखते हैं हमारी नेक्स्ट टिप। तो यहाँ पे देखिए अभी जैसे विंटर का सीज़न आ चुका है तो उसमें क्या होता है, अक्सर हम जैसे सॉक्स पहनना चाहते हैं तो एक जोड़ी कहीं है, एक जोड़ी कहाँ पे मिल नहीं पाता, साथ ही में बहुत सारे सॉक्स घर में हो जाते हैं तो रखने की भी प्रॉब्लम हो जाती है, फैले फैले सब बिल्कुल इधर उधर वो पड़े रहते हैं, घर भी ऑर्गेनाइज नहीं लगता। तो इसके लिए आपको एक छोटा सा काम करना है, दो सॉक्स लेने हैं इस तरीके से जोड़ी और इनको एक के ऊपर एक रख के रोल बनाते जाना है। तो इसका जो रोल है ना, आप जितना चाहे उतना छोटा कर सकते हो। उसके बाद देखिए लास्ट वाला जो सॉक्स है ना, उसे हमें लेना है और इस तरीके से उसे अंदर की तरफ मोड़ना है, तो जिससे कि ये बिल्कुल पैक हो जाएगा। इससे आपको घर भी ऑर्गेनाइज रखने में मदद होगी। साथ ही में दो जो सॉक्स है ना आपके एक ही जगह पे मिलेंगे, सुबह सुबह आपको ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बहुत ही आसान ट्रिक है, जरूर ट्राई कीजिए। इस ठंड के सीजन में आपको ये बहुत काम आएगा। और यहाँ पे जो हमारी नेक्स्ट टिप है वो है इस तरीके के लकड़ी के छोटे से डंडी के लिए। इसका आप दो तरीके से यूज़ कर सकते हो। पहला जो यूज़ है ना वो है केक के ऊपर, क्योंकि केक बेक हुआ है कि नहीं वो देखने के लिए आप इसका यूज़ कर सकते हो। साथ ही में आपके घर में अगर इस तरीके के प्लांट है, ये मेरे घर में जीजी प्लांट है, इसे बहुत ही कम पानी चाहिए होता है, ज़्यादा पानी होने पे ये ख़राब हो जाता है। तो इसको चेक करने के लिए मैं इस डंडी का यूज़ करने वाली हूँ। अंदर डाल के देखिए कि अंदर गीला है कि नहीं, तब जाके आप इसमें पानी डालिए। करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आप प्लांट लवर हो ना तो आप एक एक प्लांट को बहुत अच्छे से रखना चाहते हो, तो इस तरीके से आप छोटी छोटी ट्रिक्स से इसे अच्छे से रख पाओगे। और हमारी नेक्स्ट टिप है गाजर के लिए। अभी जैसे विंटर का सीजन है तो गाजर बहुत ज़्यादा मिलते हैं और विंटर के सीजन में gajar ka halwa ना खाए ऐसा हो ही नहीं सकता। सबके मुंह में पानी आ जाता है, इतना ज़्यादा पसंद होता है सबको gajar ka halwa, पर जितना पसंद होता है उतनी ही मेहनत लगती है इसे बनाने में, क्योंकि इसको जो कद्दूकस करने की बारी आती है ना वो बड़ा मुश्किल काम लगता है। पर यह काम आपका आसान होगा एक क्लॉथ क्लिप की मदद से। जो कपड़े की चिमटी होती है उसका हमें यूज़ करना है। अक्सर देखिए जो ग्रेटर होता है ना उसे हम इस तरीके से रखते हैं वो ग्रेट करने लगते हैं। इससे क्या होता है, नीचे की तरफ ये प्लेट के बिल्कुल पास रहता है, जिससे कि कम स्पेस होने की वजह से जो गाजर है ना वो अच्छे से कद्दूकस नहीं हो पाता या बार बार इसे हमें कद्दूकस होने के बाद बाजू में करना पड़ता है। इसमें बहुत सारा टाइम भी चला जाता है और अच्छे से प्रेशर भी नहीं लगता। और हमारा जो गाजर है ना उसे भी हम फास्ट कद्दूकस नहीं कर पाते, तो उसके लिए आपको लेनी है क्लॉथ क्लिप और इसे लगाना है यहाँ पे, जिससे कि आप देखिए बहुत ही आराम से ये लग जाएगा। और मैंने यहाँ पे लोहे वाली जो स्टील वाली होती है ना क्लॉथ क्लिप वो ली, क्योंकि मजबूत होगी, प्लास्टिक वाली भी मजबूत है तो आप यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए इसे रखने से क्या होगा, एक तो हैंडल की तरह हम इसे यूज़ कर पाएंगे, साथ ही में ये थोड़ी प्लेट से ऊपर आ जाता है, जिससे कि बहुत ही अच्छे से अंदर गैप बनता है और बहुत सारा गाजर हम इस तरीके से कद्दूकस कर पाएंगे और प्रेशर भी बहुत अच्छे से हम दे सकते हैं, जिससे कि हमारा ये काम बहुत ही आसानी से जल्दी जल्दी हो जाएगा। है ना कमाल की ट्रिक, आप भी जरूर ट्राई कीजिए, बहुत ही आसान तरीका है। गाजर को आसानी से कैसे कद्दूकस करना है वो तो हमने देख लिया, पर अब बारी आती है इसे छीलने की। वैसे तो हम पहले छीलेंगे और फिर ग्रेट करेंगे, पर पहले मैंने आपको वो टिप दिखाई। अब ये देखिए क्या होता है, अक्सर हम इसे जैसे साफ करते हैं तो इस तरीके से पिलर की मदद से कर लेते हैं, पर इससे ना बहुत सारा जो हमारा गाजर है ऊपर की लेयर है वो वेस्ट हो जाती है। साफ नहीं करेंगे तो इसमें जो थोड़े बहुत कंकड़ अटके हुए होते हैं या फिर जैसे बाल होते हैं वो मुंह में आ जाएंगे gajar ka halwa खाते वक्त। तो इसके लिए आपको एक छोटा सा काम करना है, इस तरीके से आप ना ये क्लॉथ क्लिप की मदद से इसमें जो भी थोड़ी बहुत रेत फंसी हुई है, मिट्टी है, उसे निकाल सकते हो, क्योंकि ना ऊपर ऊपर से रेत निकालोगे ना तो थोड़ी बहुत रह जाती है और वो बीच बीच में आ जाती है। तो इसके लिए आपको ना पूरा इस तरीके से गाजर अगर करना है तो भी कर सकते हो और थोड़े थोड़े अगर पैचेस है अंदर बिल्कुल फंसी हुई है मिट्टी या फिर रेत तो उसे इस तरीके से निकाल सकते हो। अब यहाँ पे दूसरी ट्रिक ये है कि क्लॉथ क्लिप को आपको एक बात ध्यान रखिए, साफ धो के लेना है। मैंने इसे गर्म पानी से धो के लिया था, फिर इसमें यूज़ कर रही हूँ और पूरे ठंड के लिए मैं इसे रखने वाली हूँ साइड में, ताकि मैं इसी चीज़ के लिए इसे यूज़ कर पाऊँ। वो देखिए बहुत अच्छे से इसमें जो मिट्टी फंसी हुई थी ना उसे मैं निकाल पा रही हूँ। उसी के साथ ना बाल भी सारे निकल जाते हैं जड़ से, क्योंकि क्या होता है ऊपर ऊपर से आप निकालोगे और थोड़े बहुत रेशे जो बाल होते हैं ना वो रह गए तो फिर वो मुँह में आने लगते हैं। तो इसके लिए आपको ये प्रोसेस बहुत ही अच्छी लगेगी। इसमें ज़्यादा गाजर भी वेस्ट नहीं होता, टाइम भी नहीं जाता और पूरी रेत या फिर कंकड़ जो भी अंदर फंसे होते हैं ना वो सारे के सारे निकल जाते हैं, क्योंकि कई बार ऐसा होता है ना बहुत ज़्यादा जो गाजर होते हैं वो ख़राब हो जाते हैं। तो इसके लिए आप ये ट्रिक फॉलो कर सकते हो। साथ ही में अगर आपको ये नहीं करना है तो आप नेल कटर का भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए नेल कटर हमें लेना है, इसे भी मैंने अच्छे से साफ करके धुल के लिया है। इसे मैं यूज़ नहीं करती, ये बहुत पहले ही ख़राब हो चुका था तो रखा हुआ था, तो मैं इसी का यूज़ करने वाली हूँ। ये देखिए नेल कटर तो आप बोलोगे हर किसी के पास होगा कि नहीं होगा, पर इसके अलावा आप चम्मच का यूज़ कर सकते हो, चाकू का भी यूज़ कर सकते हो। बस मैं आपको ऑप्शन दिखा रही हूँ कि इसमें से आपके पास जो भी चीज़ अवेलेबल है उसका यूज़ करके आप ये काम आसान कर सकते हो। जैसे हम कहीं ट्रैवलिंग में है या फिर जैसे कहीं ट्रिप पे गए हैं नाइट कैंप के लिए, तो आप ये ट्रिक यूज़ करके gajar ka halwa बना सकते हो। तो इसमें से आपको जो भी चीज़ अच्छी लगे उससे यूज़ करके आप ये काम आसान कर लीजिए। इससे हमारा जो गाजर है ना वो बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होता है। साथ ही में हमारा ये जो काम है ना जल्दी हो जाता है, क्योंकि इसमें ना बहुत ज़्यादा टाइम चला जाता है, ठंड होती है तो बिल्कुल हाथ ठंडे पड़ जाते हैं इस सब काम में। तो इस तरीके से आप बहुत आसानी से काम कर पाओगे कम टाइम में। और आपको सबसे ज़्यादा कौन सी ट्रिक अच्छी लगी मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसे यूजफुल वीडियोज़ मैं लाती रहती हूँ। पूरा वीडियो देखने के लिए दिल से thank you.